जाता है। किसी भी बीज के germination के लिए सबसे महत्वपूर्ण चीज होती है मीडिया। ये आपके सामने दिख रहा है, यहाँ पर पराली खूब होती है, वो जली हुई जो पराली है, ये उस पराली का ये ये एक मीडिया, उस मीडिया का एक पार्ट ये है। दूसरा पार्ट आप देख रहे हैं यहाँ पर, ये पेड़ा रेत है जो मार्कंडेय नदी के किनारे से लिया गया है। और तीसरे तसले में आप वहाँ देख रहे होंगे ये गोबर गैस की स्लरी है। इन तीनों को आपस में जब मिलाया जाता है तो जब गर्मी ज्यादा होती है तो उस समय जो रेत है उसकी मात्रा बढ़ा दी जाती है, जब सर्दी ज्यादा होती है तो तब उस समय जो ये चावल की जो जली हुई जो भूसी है इसकी मात्रा को बढ़ा दिया जाता है। ऐसा क्यों किया जाता है, इसका सीक्रेट क्या है?
सबसे पहले तो ये चावल का जो जला हुआ छिलका है, जिसको हम राखी भी बोल देते हैं, तो इसको पकड़ा। इसके बाद हमने महसूस किया, पकड़ा क्यों हमने? सबसे पहले तो ये है कि जो nursery है वो बड़ी एक सॉफ्ट चीज़ में होनी चाहिए, तभी उसकी रूट ज़्यादा डेवलप होगी। तो nursery की क्वालिटी बढ़ाने के लिए हमने इस चीज़ को पकड़ा। इसके साथ साथ हमें, हमने ये रेत ली, क्योंकि रेत भी बड़ी एक सॉफ्ट सी होती है। साथ में इसको, क्योंकि इस स्लैर इसमें भी कुछ नहीं होता, हमारी चावल के जले हुए छिलके में भी कोई ज़्यादा न्यूट्रिएंट नहीं होते, रेत में भी ज़्यादा न्यूट्रिएंट नहीं होते, तो इसको उपजाऊ और उपजाऊ करने के लिए हमने इसमें अपनी जो हमने पशु रखे हुए हैं उसकी स्लरी को यूज़ किया। ये अब nursery को नीचे से उसकी रूट को स्ट्रेंथ देती है, plant हमारा हेल्दी हो जाता है।
ये स्लरी जो ये मिक्सर है जो पीछे पड़ा हुआ है, ये ऊपर से बिल्कुल सूखा हुआ है, अंदर जाओ तो गीला है। nursery के लिए ये कैसे कैसे लाभदायक होता है?
ये नीचे से गिल्ला रहता है, ऊपर से ये सूख कर सॉफ्ट हो जाता है। इतनी की plant की रिक्वायरमेंट है। जो ये हमारा मिक्सचर है, ये रात को जो ओस पड़ेगी उसको ऑब्जर्व करेगा, रात को ये गिल्ला हो जाएगा।